नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे YouTube channel Vinay study can में स्वागत है। साथियों, आज हम शिक्षक पात्रता परीक्षा जो कि 9 जनवरी को होने वाली है, उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो जिसमें बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र से संबंधित क्वेश्चन लेकर आए हैं। अब इससे आप अनुमान ये मत लगाइएगा कि हमने जो वीडियो बनाए हैं उसी में से प्रश्न पूछा जाएगा। हाँ, प्रश्न मिलता जुलता भले ही पूछा जा सकता है, ये आपके प्रैक्टिस के लिए है। आप जितना अधिक प्रैक्टिस करेंगे आप उतना अच्छा पेपर में परफॉर्मेंस दिखाएंगे। तो मिलता जुलता प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है, लेकिन हम ये नहीं बोल सकते कि हमने जो वीडियो बनाए हैं पूरा प्रश्न यहीं से पूछा जाएगा। लेकिन प्रैक्टिस भी ज़रूरी है, प्रैक्टिस के लिए एमसीक्यूज ज़रूरी होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो के लिंक अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिएगा। चलिए, आज का हमारा पहला प्रश्न है, पहचान विकास संबंधित है। चार ऑप्शन है, देखिएगा और जल्दी फटाफट आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करते जाइएगा। पहचान विकास का संबंध एरिक्सन के सिद्धांत से है, तो ऑप्शन एक सही होगा। दूसरा प्रश्न है, रीमा पाती है कि उसकी कक्षा के अधिकांश बच्चों ने वर्णमाला सीख ली है, केवल एक या दो बच्चों को छोड़कर जो लिख नहीं सकते वह निश्चित रूप से अनुमान लगा सकती है कि वे हैं। ऑप्शन दिया हुआ है, देखिएगा और जल्दी से इसका जवाब दीजिएगा। इसका सही जवाब होगा अभी परिपक्व नहीं है, क्योंकि यदि वह परिपक्व होते तो लिख भी पाते, पढ़ भी पाते। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कारकों में से भाषाई विकास सार्थक रूप से प्रभावित होता है। ये प्रभावित होता है वयस्कों से अंतःक्रिया द्वारा। जब वह वयस्कों से बात करेंगे, अंतःक्रिया करेंगे तो वो अपने भाषा में परिपक्व होते जाएंगे। अगला प्रश्न है, समीपस्थ विकास का क्षेत्र संबंधित है। समीपस्थ विकास क्षेत्र का संबंध बाह्य सहयोग से प्राप्त किया जा सकने वाले विकासात्मक विकासात्मक स्तर से हैं। अगला प्रश्न है, पाठ्यचर्या में विभिन्न गतिविधियों को गतिविधियों और अनुभवों का समावेश आवश्यक रूप से होना चाहिए। प्रत्येक बच्चे द्वारा किसी गतिविधि में निपुणता प्राप्त करने हेतु पाठ्यचर्या में विभिन्न गतिविधियों और अनुभवों का समावेश आवश्यक रूप से करना चाहिए। तो इसका जवाब होगा ऑप्शन दो। बहुबौद्धिकता का प्रत्यय इंगित करता है। बहुबौद्धिकता का प्रत्यय इंगित करता है कि गणित व भाषा जैसे परंपरागत विषयों के अतिरिक्त अन्य विषयों के क्षेत्रों में भी विद्यार्थियों द्वारा प्राप्त उपलब्धि की प्रशंसा की जानी चाहिए। देखिए, गणित हमारा परंपरागत विषय है, वैसे ही साथ ही भाषा ही। यदि बच्चा उसके अतिरिक्त जो भी कौशल दिखाता है उसकी हमें प्रशंसा करनी चाहिए। जैसे वो प्रोजेक्ट वर्क लेकर आता है पर्यावरण के विषय में, खेल कूद करता है, खेल में अच्छा है, तो हमें उसकी प्रशंसा करनी चाहिए। सातवां प्रश्न है, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का अर्थ है। सतत एवं व्यापक, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ये जो प्रश्न है बार बार पूछा जाता है, इसका संबंध क्या होता है बताइएगा। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का संबंध योग्यताओं, व्यक्तित्व और कौशलों आदि के व्यापक क्षेत्र में अधिगम को अभिलेखित करने हेतु आकलन से होता है। तो सही जवाब होगा दो। अगला प्रश्न है, बच्चों की दूरगामी उपलब्धि में वृद्धि करने का सबसे सुनिश्चित तरीका है। बच्चों की दूरगामी उपलब्धि में वृद्धि करने का सबसे सुनिश्चित तरीका वयस्कों द्वारा संवेगात्मक सहयोग है। यदि वयस्क बच्चों का सहयोग करेंगे तो बच्चे जो है उपलब्धि प्राप्त करेंगे। तो सही जवाब होगा ऑप्शन तीन। देखिए, अब प्रश्न ऐसे होंगे, आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट लगाना है, आप कॉन्सेप्ट लगा पाएंगे तो मैं बता दूं कि आप सीडीपी में जो चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी है उसमें 20 प्रश्न आप इजीली सॉल्व कर लेंगे। पर्यावरण में भी काफ़ी सरल प्रश्न पूछे जाएंगे, उसको भी आप सॉल्व कर सकते हैं। हिंदी में थोड़ा सा आप दिमाग लगाएंगे तो उसमें भी आप 15 से 18 प्रश्न ईजिली सॉल्व कर पाएंगे। हाँ, थोड़ा सा दिक्कत आपको इंग्लिश और गणित में होगा, तो आप थोड़ा सा उसमें ध्यानपूर्वक पढ़ के प्रश्नों को जवाब दीजिएगा। तीन जो सब्जेक्ट है उसमें आप ईजिली 20 के आसपास नंबर ला सकते हैं। दो ही ऐसे विषय हैं, गणित और अंग्रेजी, इसमें थोड़ा सा टफ हो सकता है, तो इसे आप ध्यानपूर्वक हल करेंगे। नौवां प्रश्न है, बुद्धि परीक्षण विश्वसनीय प्राप्तांक देते हैं जब। बुद्धि परीक्षण विश्वसनीय प्राप्तांक परिणाम देते हैं जब परीक्षण की वैधता मानक उच्च हो। देखिए, आप कठिन प्रश्न पूछेंगे तो बच्चे नहीं बना पाएंगे। आप ऐसे प्रश्न पूछे जिससे बच्चों को आसानी हो और जो आपने बच्चों को पढ़ाया हो। अगला प्रश्न है, कक्षा कक्ष की गतिविधियां कक्षा में विद्यार्थियों की विशिष्ट योग्यताओं के अनुरूप होनी चाहिए, इसका उत्तरदायित्व कैसे होने चाहिए? ऑप्शन देखिएगा। कक्षा कक्ष की गतिविधियां कक्षा में विद्यार्थियों की विशिष्ट योग्यता के अनुरूप हो, इसका उत्तरदायित्व कक्षा अध्यापक का होना चाहिए कि वह पाठ्यचर्या को उसी अनुसार परिवर्तित करे जैसा वह विद्यार्थियों के लिए उपयुक्त समझा जा सके। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन एक। अगला प्रश्न है, भिन्न भिन्न पृष्ठभूमि के बच्चों के मध्य अधिगम को प्रोत्साहित करना संभव है जब। देखिए, ये पृष्ठभूमि से तो प्रश्न पूछा जाएगा। अब आपको ध्यान ये रखना है कि जो भिन्न भिन्न पृष्ठभूमि से आते हैं बच्चे, उनके लिए आप क्या कर सकते हैं। तो इस सीडीपी में आपको एक बात ध्यान देना है कि बच्चे को कभी मारना नहीं है, डांटना नहीं है और डायरेक्ट आप उसके पिता को नहीं बताना है। कोई भी दुर्घटना घटित हो जाती है तो डायरेक्ट आप उसके पिता को नहीं बताएंगे, आप अपने स्तर पर उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। ये आपका पहला कर्तव्य होता है यदि आप शिक्षक बनना चाहते हैं या बन चुके हैं, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखते हुए आप निर्णय आप लेंगे। विभिन्न पृष्ठभूमि के बच्चों के मध्य अधिगम को प्रोत्साहित करना तभी संभव है जब विभिन्न अधिगमकर्ताओं की आवश्यकताओं को पाठ्यचर्या संबंधी अनुभवों के साथ सम्मिलित किया जाए। तो सही जवाब होगा ऑप्शन एक। अगला प्रश्न है, विभिन्न आकलन प्रणालियों का प्रयोग अध्यापक के लिए सहायक है। अध्यापक के लिए विभिन्न आकलन प्रणालियों का प्रयोग विभिन्न पृष्ठभूमियों के अधिगमकर्ता के विशिष्ट कमजोरी की पहचान करने में सहायक है। तो ऑप्शन चार सही होगा। अगला प्रश्न है, सही कथन का चयन करें। कथन पढ़िए और कौन सा कथन सही होगा बताइएगा। इसका सही जवाब होगा, अध्यापक को दिव्यांग विद्यार्थियों के साथ सहानुभूतिपूर्वक नहीं रखनी चाहिए, किंतु योग्यता व उनके स्तर के अनुरूप विशिष्ट अधिगम अपेक्षाओं को दृढ़तापूर्वक संचारित करना चाहिए। ये ऑप्शन, आप यदि उसके पास उसके प्रति प्रेम रखेंगे तो आप उसे पढ़ा नहीं पाएंगे, ये तो पहला फैक्ट हो जाएगा। तो आपको सभी बच्चों को समान मानना है, समान मान के पढ़ाना है, उनकी योग्यताओं पर ध्यान देना है। अगला प्रश्न है, कक्षा में प्रतिभा प्रतिभाग न करने वाले विद्यार्थियों को अभिप्रेरित करने हेतु शिक्षक को क्या करना चाहिए? कक्षा में प्रतिभाग न करने वाले विद्यार्थियों को अभिप्रेरित करने हेतु शिक्षक को छात्रों से नेत्र संपर्क करना चाहिए। नेत्र संपर्क करेंगे, आई कांटेक्ट करेंगे तो बच्चे को विश्वास मिलेगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, उसके बाद वह भाग लेगा। अगला प्रश्न है, विद्यार्थियों में निम्न उपलब्धि का सबसे प्रमुख कारण है। विद्यार्थियों की निम्न उपलब्धि का सबसे प्रमुख कारण असुरक्षा व चिंता है। यदि वह चिंतित होगा, असुरक्षित होगा तो वह अपने उपलब्धि में अधिक प्रयास नहीं करेगा, उपलब्धि के लिए प्रयास ही नहीं करेगा। तो यदि वह सुरक्षित होता है, वह चिंता मुक्त होता है, तो वह अपना उपलब्धि के बारे में सोचेगा। अगला प्रश्न है, बच्चे सबसे अधिक सीखते हैं जब वे कब सीखते हैं?
बच्चे सबसे अधिक सीखते हैं जब वे किसी वयस्क द्वारा समर्पित छोटे समूह में कुछ सीख रहे हो। तो सही जवाब होगा चौथा। अगला प्रश्न है, विद्यालयी बच्चों में निम्न अभिप्रेरणा इनके कारण होती है। विद्यालयी बच्चों में निम्न अभिप्रेरणा अध्यापकों की निम्न संप्रेषण क्षमता के कारण होती है। सभी अधिगमकर्ताओं के लिए विद्यालयी अनुभव का सबसे प्रमुख पक्ष है। सभी अधिगमकर्ताओं के लिए विद्यालयी अनुभव का सबसे प्रमुख पक्ष समाज में दूसरों के साथ अनुशाति, अनुशासित रहना सीखना। तो ये जो प्रश्न है उसका जवाब हो जाएगा चौथा। अच्छा शिक्षण है। अच्छा शिक्षण क्या है? अच्छा शिक्षण अधिगम संसाधनों को व्यवस्थित करना तथा विद्यार्थियों को अपनी गति से कार्य करने हेतु स्वतंत्रता देना। कक्षा कक्ष में विद्यार्थियों का अधिगम परिलक्षण है। कौन सा है? कक्षा कक्ष में अभिरुचि और अभिप्रेरणा विद्यार्थियों का प्रमुख अधिगम परिलक्षण है। चार हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कक्षा कक्ष को सक्रिय अधिगम केंद्र बनाने के लिए अध्यापक को अपना अधिकांश समय व्यतीत करना होगा। कक्षा को सक्रिय अधिगम केंद्र बनाने के लिए बच्चों द्वारा एक दूसरे के प्रति गैर आक्रमण आक्रामक तरीकों से संप्रेषण तथा समूहों में कार्य करवाना, ये ऑप्शन एक सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बच्चों द्वारा आलोचनात्मक चिंतन न सीखने का कारण है। बच्चे द्वारा आलोचनात्मक चिंतन न सीखने का कारण कक्षा कक्षों का उच्च रूप से अन्वय होना तथा उत्तरों का मूल्यांकन भी उसी प्रकार होना। तो सही जवाब होगा एक। नीचे लिखी समस्याओं में से किसका अध्ययन व्यक्ति अध्ययन पद्धति द्वारा कर सकते हैं? एक, छात्र जो रोज कक्षा में सोता है, शिक्षक उसका अध्ययन व्यक्ति अध्ययन पद्धति द्वारा आसानी से कर सकता है।
ये व्यक्तित्व सीखने योग्य व्यवहारों का आदर्श संग्रह है, यह कथन किसका है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न हो सकता है, देखिएगा। इसका सही जवाब होगा स्किनर का। ये जो कथन है वो स्किनर ने दिया था। अगला प्रश्न है, छात्रों के भाषागत विकास में सबसे अधिक प्रभाव डालने वाला भाज्य है सामाजिक परिस्थिति, यह किसका कथन है? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए कथन वाला तो आप बिल्कुल याद करके ही जाइएगा। इसका सही जवाब होगा वाइगोत्स्की, चौथा ऑप्शन। पेशी संबंधी विकास के लिए सबसे उचित कार्यकलाप है, ऑप्शन देखिएगा। पेशी संबंधी विकास के लिए सबसे उचित कार्यकलाप बाल फेंकना है, बाल फेंकना। बैंकिंग शिक्षा का पिता कौन है? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। फ्रेयर, ऑप्शन ए, फ्रेयर को बैंकिंग शिक्षा का पिता कहा जाता है। उदाहरण द्वारा सामान्यीकरण तक पहुंचने वाली विधि है। उदाहरण द्वारा सबसे पहले हम उदाहरण देते हैं, तो उदाहरण किसमें देते हैं, मैंने इसका वीडियो बताया हुआ है। आगमन, आगमन का मतलब होता है पहले हम उदाहरण देते हैं, तो इसका सही जवाब होगा आगमन। निगमन में क्या होता है? निगमन में पहले हम बच्चों को सूत्र बताते हैं, सूत्र बताने के बाद उस प्रश्न को हल करने बोलते हैं। जबकि आगमन में हम पहले हम उदाहरण बताते हैं कि ये पेड़ है, पेड़ में ये फल लगता है, फल को पकने के बाद हम खाते हैं, तो ये एक प्रकार का उदाहरण हो गया। निगमन में पहले नियम बताएंगे, उसके बाद प्रश्नों को हल कराएंगे। तो प्राथमिक स्तर पर हम आगमन विधि का प्रयोग करते हैं, उच्च स्तर पर निगमन विधि का प्रयोग करते हैं। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन दो। अगला प्रश्न है, मूल रूप से अध्यापक के व्यावसायिक चरित्र का उल्लेख है। मूल रूप से अध्यापक के व्यावसायिक चरित्र का उल्लेख व्यावसायिक नीतिशास्त्र के अंतर्गत होता है। एक आदर्श अध्यापक को एकाग्रचित्त होना चाहिए। किसमें एकाग्रचित्त होना चाहिए? शिक्षण विधि पर, सिखाने वाले विषय पर और छात्र और उनके व्यवहारों पर। तो इसका जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। ये तो लगभग सभी लोग इसको हल कर लेते। तो साथियों ये था हमारा आज का बाल विकास और शिक्षा शास्त्र से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण एमसीक्यूज प्रश्न। दोस्तों ऐसे मिलते जुलते प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, क्योंकि बाल विकास और शिक्षण शास्त्र ऐसा विषय है जिसमें आपको बच्चों के व्यवहारों के बारे में, बच्चों के विकास के बारे में, बच्चे क्या सीखते हैं, कौन से पृष्ठभूमि से हैं, एनसीएफ में क्या लिखी गई है, अभी एनसीएफ जो बना है 2020 नई शिक्षा नीति, उसमें क्या-क्या परिवर्तन किए गए हैं, इनके बारे में पूछा जाता है। तो आप इन सभी टॉपिक को अच्छे से एक बार पढ़िएगा, उसके बाद आप आसानी से बाल विकास और शिक्षण शास्त्र को कवर कर पा पाएंगे। तो thank you दोस्तों, वीडियो कैसा लगा एक बार कमेंट करके हमें बताइएगा और वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।